So what's up guys, welcome to my channel. Guys आज की इस वीडियो में हम लोग कुछ इस टाइप का सीखने वाले हैं अडोबी after effects के अंदर। जैसा कि आप लोग ने वीडियो के स्टार्टिंग में भी देखा होगा। सो बेसिकली हम लोग इस सीन के अंदर लाइट को ऐड करने वाले हैं। पहले हमारा सीन यहाँ पे कुछ इस टाइप से था। आफ्टर कंपोजिटिंग हमने यहाँ पे सीन को कुछ इस टाइप से कंपोज किया है, ठीक है। सो वीडियो को शुरू करते हैं without wasting any time. So यहाँ पे मैंने वीडियो को इंपोर्ट कर लिया है। सबसे पहला स्टेप हम लोग क्या करने वाले हैं, अपनी फुटेज को यहाँ पे करेंगे सिलेक्ट। इसके बाद जाएंगे हम इफेक्ट में और यहाँ पे आपको मिलेगा आर जी ट्रैपकोड। सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है शाइन के ऊपर। सो बेसिकली मैं यहाँ पे एक Plugin का यूज़ कर रहा हूँ रेड जाइंट की। अगर आप लोगों को इस Plugin को डाउनलोड करना है सो आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप लोग वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद मैं क्या कर रहा हूँ, मैं सिंपली यहाँ पे गया कलराइज के ऊपर और यहाँ पे मैं इसे कर रहा हूँ वन कलर और सिंपली मैं यहाँ पे कलर कर रहा हूँ जस्ट वाइट। आप कलर कुछ भी रख सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पे जस्ट क्लिक करना है प्री प्रोसेस के ऊपर और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा थ्रेशोल्ड। आपको सिंपली इसको यहाँ पे कुछ इस टाइप से इंक्रीज करना है, जस्ट लाइक this, ठीक है। सो बेसिकली ये यहाँ पे इस एरिया को कम कर रहा है कुछ इस टाइप से। Then इसके बाद यहाँ पे आपको मिलता है सोर्स पॉइंट। आप यहाँ पे इसे मूव करो कुछ इस टाइप से, अदरवाइज आप इस वाले आइकन के थ्रू भी इसको चेंज कर सकते हैं, या तो आप इस वाले बटन में क्लिक करें और इसे यहाँ पे जस्ट कुछ इस टाइप से सेट कर लें, समथिंग लाइक this, ठीक है, जहाँ पर भी आपको इसे रखना है। इसके बाद गाइस मैं क्या कर रहा हूँ, सिंपली आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इसकी आप लेंथ को इंक्रीज़ कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। जितनी भी आपको यहाँ पे लेंथ रखनी है कुछ इस टाइप से, शार्प रखनी है शार्प रख सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे इसकी थोड़ी सी जो लेंथ है अगर आपको स्मूथ रखनी है तो यहाँ से आप कुछ इस टाइप से इनको कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद अगर आपको यहाँ पे इसकी लाइट को बूस्ट करना है, लेट सपोज आप चाहते हो कि यहाँ पे लाइट ज़्यादा हो या कम हो, सिंपली आप लोग यहाँ से इसे अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं, समथिंग लाइक this. अब गाइस इसके बाद एक चीज़ समझते हैं, अगर कभी भी सनलाइट किसी रूम के अंदर एंटर करती है विंडो के through, so in that time light में कुछ पार्टिकल्स ट्रेवल करते हैं या कुछ नॉइज़ टाइप की वहाँ पे हमें देखने को मिलती है। अगर आप किसी डार्क रूम के अंदर बैठे हैं सो इन that time आपको लाइट में एक नॉइज़ देखने को मिलेगी या पार्टिकल्स। बट अभी हमारे यहाँ पे जो लाइट आ रही है इसमें एकदम लाइट फ्लैट है, ठीक है। सो इसको हम लोग ठीक कैसे करेंगे, सिंपली यहाँ पे जाएंगे फ्रैक्टल नॉइज़ के अंदर और यहाँ पे जस्ट मैं क्लिक कर रहा हूँ अनेबल, ठीक है। जैसे ही आप यहाँ पे करते हैं अनेबल, सो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको यहाँ पे कुछ नॉइज़ यहाँ पे देखने को मिलेगी, फ्रैक्टल नॉइज़। और यहाँ पे आप लोग इससे जस्ट इसकी ब्राइटनेस कम ज़्यादा अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं।
अब अगर मैं यहाँ पे इसे प्ले करता हूँ सिंपली कुछ इस टाइप से, नाउ सी हमें यहाँ पे पार्टिकल्स देखने को मिल रहे हैं, बट पार्टिकल्स अभी मूव नहीं कर रहे। वी वांट कि यहाँ पे पार्टिकल्स मूव करें प्रॉपरली, तभी हमें यहाँ पे एक you know depth हमें यहाँ पे देखने को मिलेगी, तभी हमें यहाँ पे सीन रियलिस्टिक देखने को मिलेगा। इसके लिए हमारे पास यहाँ पे होता है X speed and Y speed. जिस भी डायरेक्शन में आपको यहाँ पे इसे मूव करना है सिंपली आप यहाँ पे इसे मूव कर सकते हो। लेट सपोज मैं यहाँ पे इसे कर रहा हूँ फाइव, कुछ इस टाइप से। नाउ अब हमारे यहाँ पे जो भी फ्रैक्टल नॉइज़ है यहाँ पे मूव करेगा कुछ इस टाइप से। नाउ सी आप यहाँ पे इसकी स्पीड को बढ़ा सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। अब इसके बाद अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ सिंपली ऊपर, सो यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिलता है सिंपली यूज़ मास्क। अगर मैं जैसे मान लो मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि जो ये लाइट है सिर्फ इतने एरिया के अंदर यहाँ पे आए, जस्ट सिर्फ इतने एरिया के अंदर, इतने एरिया में मैं यहाँ पे लाइट को नहीं चाहता हूँ, इट मीन्स शाइन. सो मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे सिंपली क्लिक किया यूज़ मास्क। सो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं यूज़ मास्क के अंदर, आप सिंपली इसका रेडियस यहाँ पे इंक्रीज़ करेंगे कुछ इस टाइप से, ठीक है। सो लाइट यहाँ पे आना शुरू हो जाएगी। जितना आप इसका रेडियस बढ़ाएंगे उतना यहाँ पे लाइट आगे की तरफ शिफ्ट करेगी कुछ इस टाइप से, ठीक है। इवन आप यहाँ पे इसका मास्क फेदर भी कंट्रोल कर सकते हैं, जितना भी आपको यहाँ पे लाइट का अमाउंट चाहिए एक तरीके से ये मास्किंग का यहाँ पे काम कर रहा है, ठीक है। अब अगर आपको कलर कुछ डिफरेंट रखने हैं सो अपने अकॉर्डिंग आप यहाँ पे रख सकते हैं। सो अभी मैं इस मास्क को कर रहा हूँ डिसेबल। अब गाइज यहाँ पे एक चीज़ और समझ लेते हैं, अभी तो हम यहाँ पे लाइट को मूव कर रहे हैं यहाँ से कुछ इस टाइप से, बट अगर मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि मुझे यहाँ पे जो भी इसकी शाइन की जो लाइट आ रही है मुझे इसे किसी अदर मेथड से यहाँ पे कंट्रोल करना है, सो हमारे पास एक तरीका और है, वो ये है, आपको यहाँ पे क्रिएट करनी है एक new light. So right click करेंगे न्यू लाइट, और मैं यहाँ पे अभी ले रहा हूँ एक पॉइंट लाइट और यहाँ पे जस्ट नेमिंग दे रहा हूँ इसे शाइन, एस यहाँ पे कैपिटल होगा, और सिंपली यहाँ पे ओके प्रेस कर रहा हूँ। कलर यहाँ पे कुछ भी होता है उससे हमें यहाँ पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है, और ओके प्रेस कर दे, ठीक है। इसके बाद मैं सिंपली गया अगेन शाइन के अंदर और यहाँ पे मैं इसे कर रहा हूँ थ्री डी लाइट। जैसे ही मैंने यहाँ पे इसे किया थ्री डी लाइट, नाउ अब इस पॉइंट लाइट के थ्रू मैं यहाँ पे इस शाइन की पोजीशन को चेंज कर सकता हूँ। नाउ सी अपने अकॉर्डिंग कुछ इस टाइप से, ठीक है। सो यहाँ पे काफ़ी अच्छी यहाँ पे टेक्निक है, इसे मैं अभी कर रहा हूँ डिलीट और वापस इसे कर रहा हूँ मैं टू डी। अब अगर गाइस सेम अगर आपको यहाँ पे जैसे मान लो फ्रैक्टल नॉइस को कंट्रोल करना है, सो इन दैट टाइम अब हम लोग क्या करने वाले हैं, अगेन यहाँ पे लेंगे एक new light, so right click करेंगे न्यू लाइट, और यहाँ पे मैं जस्ट टाइप कर रहा हूँ नॉइस, इस बार एन कैपिटल होगा, और सिंपली मैं यहाँ पे प्रेस कर रहा हूँ ओके। इसके बाद अगेन मैं यहाँ पे गया अपनी मेन वीडियो के ऊपर, यहाँ पे जाएंगे फ्रैक्टल नॉइज़ और इसे आप यहाँ पे कर दो थ्री डी लाइट। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हो थ्री डी लाइट के ऊपर, नाउ इसको अब हम लोग यहाँ पे इसके थ्रू भी यहाँ पे मूव कर सकते हैं लाइट के थ्रू, ठीक है। काफ़ी अच्छा ऑप्शन है यहाँ पे। इन द लास्ट मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे अप्लाई करने वाला हूँ ग्लो, थोड़ा बहुत ग्लो ऐड करेंगे यहाँ पे। सो यहाँ पे गए इफेक्ट एंड प्रीसेट्स में और यहाँ पे मैं जस्ट टाइप कर रहा हूँ ग्लो और ग्लो को यहाँ पे इसके ऊपर कर रहा हूँ ड्रैग एंड ड्रॉप कुछ इस टाइप से। और यहाँ पे ग्लो को मैं कर रहा हूँ ऊपर, शाइन को कर रहा हूँ नीचे और इसको कुछ इस टाइप से यहाँ पे हम लोग सेट कर लेते हैं। इसकी इंटेंसिटी कम कर लेते हैं अराउंड 0.6 अराउंड, ठीक है। सो कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा। गाइस सबसे अच्छी बात यहाँ पे ये है, हमें यहाँ पे कोई भी की फ्रेम्स ऐड नहीं करने हैं। जैसे मान लो आपकी वीडियो किसी भी टाइप की वीडियो है, आपने अगर इस मेथड को अप्लाई किया, सो जो भी ये शाइन है प्रॉपर हमारी वीडियो को प्रॉपर फॉलो करेगी। मतलब जहाँ से भी हमारी शाइन निकल रही है हमें कोई भी ट्रैकिंग करने की नीड नहीं है, डायरेक्टली यहाँ पे ये चीज़ काम करेगी, ठीक है। सो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने यहाँ पे जस्ट शाइन को अप्लाई किया और डायरेक्टली यहाँ पे ये इस टाइप से वर्क कर रही है। इससे आपका टाइम भी बहुत बचेगा। सो आज की वीडियो के लिए गाइस बस इतना ही था। आई होप करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो, आपको वीडियो समझ में आई हो। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। इसके अलावा कुछ भी डाउट्स होते हैं वीडियो के रिगार्डिंग आप लोग कमेंट कर सकते हैं। एंड गाइस आप हमारे इंस्टाग्राम एंड फेसबुक पे हमें फॉलो कर सकते हैं, हम लोग वहाँ पे कुछ ना कुछ अपडेट करते रहते हैं अपने काम के रिगार्डिंग। तब तक के लिए गाइस टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।